Hello everyone, we are doing chapter first of geography of class sixth. और आज हम सोलर सिस्टम यानी कि सौर मंडल के बारे में पढ़ेंगे। लेकिन इसे स्टार्ट करने से पहले यहाँ बॉक्सेस में कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स दिए गए हैं, उसे डिस्कस कर लेते हैं। पौराणिक सोल सूर्य देवता को कहा जाता था। सन को क्या कहा जाता था? सोल, रोमन लैंग्वेज में। सौर शब्द का अर्थ है सूर्य से संबंधित। सौर का यहाँ पर मीनिंग है रिलेटेड टू सन, इसीलिए सूर्य के परिवार को सौर मंडल कहा जाता है। जैसा अभी हमने पढ़ा कि सौर मीन्स सन, और इसीलिए यहाँ पर हमने सोलर सिस्टम को सौर मंडल कहते हैं, और इसे रोमन में सोल कहा जाता है और इंग्लिश में सोलर सिस्टम कहा जाता है। तो ये इन्हीं शब्दों से यहाँ पर सौर मंडल हमारे पास निकल कर आया है। सोलर सिस्टम जो वर्ड है वो सोल से बना है और सौर से सौर मंडल बना है। ऐसे बहुत से वर्ड्स होते हैं जिनका यूज़ हम अपने डेली लाइफ में करते हैं और हम एक ही लैंग्वेज में इन सारे वर्ड्स को यूज़ करते हैं। लेकिन क्या होता है कि जो ये वर्ड्स होते हैं ये किसी अलग-अलग लैंग्वेजेस से लिए जाते हैं। जैसे हम हिंदी में बहुत सारे शब्द बोलते हैं, वो किसी और भाषा के शब्द हो सकते हैं। जैसे अभी हमने सौर मंडल के बारे में पढ़ा, तो जैसे फॉर एग्जांपल GEOGRAPHY जो है वो एक इंग्लिश का वर्ड है, ये ग्रीक लैंग्वेज से लिया गया है। हम इंग्लिश में GEOGRAPHY बोलते हैं, लेकिन ये लिया कहाँ से गया है? ग्रीक भाषा से, जिसका मीनिंग होता है पृथ्वी का विवरण, डिस्क्रिप्शन ऑफ अर्थ। यह दो ग्रीक शब्दों से मिलकर बना है, जी जिसका मीनिंग होता है पृथ्वी, अर्थ, और ग्राफिया जिसका मीनिंग होता है लिखना, राइटिंग। आइए पृथ्वी के बारे में और थोड़े से पॉइंट्स जान लेते हैं। यहाँ पर कुछ पॉइंट्स हमें दिए गए हैं, वही लैंग्वेज से बना के। जियो वर्ड है, जियो प्लस लॉजी बनता है हमारा पृथ्वी का अध्ययन, जियोलॉजी। हम स्टडी ऑफ अर्थ बोलते हैं इसको। जियो और मेट्रिया मिलाकर बनेगा हमारा जियोमेट्री, जिसको हम पृथ्वी का मापन बोलते हैं, मेजरमेंट ऑफ अर्थ बोलते हैं। जियोइड पृथ्वी के आकार के अनुरूप, पृथ्वी की जो शेप है उसके जैसे जो होती है उसकी ये स्टडीज़ होती हैं। रात के समय आसमान को देखकर मनुष्य जो है हमेशा मोहित होता है। जब भी हम रात को आसमान स्काई को देखते हैं तो हमें बहुत अच्छा लगता है। जो स्टार्स उसमें दिखाई देते हैं ट्विंकल करते हुए और भी चीज़ें चमकती हुई दिखाई देती हैं, बहुत ही प्यारा लगता है। खगोलीय पिंडों एवं उनकी गति के संबंध के अध्ययन करने वालों को खगोल शास्त्री कहते हैं। जो भी खगोलीय पिंडों और उनकी गति से रिलेटेड जो भी स्टडी करते हैं उनको हम खगोल शास्त्री कहते हैं। आर्यभट्ट प्राचीन भारत के प्रसिद्ध खगोल शास्त्री थे। आर्यभट्ट जो है हमारे भारत के बहुत ही फेमस खगोल शास्त्री थे। उन्होंने कहा था कि सभी ग्रह तथा चंद्रमा परावर्तित सूर्य प्रकाश के कारण चमकते हैं।
जो भी ग्रह हैं, सारे ग्रह और चंद्रमा वो सूर्य के प्रकाश की वजह से चमकते हैं। आज विश्व के सभी भागों में खगोलविद ब्रह्मांड के रहस्यों को खोजने में लगे हैं और जो खगोलविद है वो नई नई स्टडीज़ करते रहते हैं, इन सारे रहस्यों को खोजने में लगे रहते हैं कि ये जो एक्टिविटीज़ होती है हमारी स्पेस में, आसमान में, इन सब चीज़ों के बारे में जानते रहते हैं, उनके लिए डिस्कवरीज करते रहते हैं, खोज करते रहते हैं। तो चलिए अब हम अपने पॉइंट को कवर करते हैं। सौर मंडल के बारे में हम यहाँ पढ़ते हैं। सौर मंडल सूर्य, आठ ग्रह तथा कुछ अन्य खगोलीय पिंड जैसे क्षुद्र ग्रह एवं उल्का पिंड, ये सब मिलकर क्या करते हैं, सौर मंडल का निर्माण करते हैं। हमारा जो सौर मंडल है वो सूर्य और आठ ग्रहों से मिलकर बना है। इसके अलावा उसमें सौर मंडल में कुछ उपग्रह होते हैं, कुछ अन्य खगोलीय पिंड होते हैं, कुछ क्षुद्र ग्रह होते हैं, उल्का पिंड होते हैं। ये सब मिलकर ही हमारे सौर मंडल का, सोलर सिस्टम का निर्माण करते हैं और सौर परिवार का हम इसे नाम देते हैं। इसका हेड होता है, मुखिया होता है हमारा सूर्य, सन। क्षुद्र ग्रह, उल्का पिंड, इन सब के बारे में हम आगे इस चैप्टर में पढ़ेंगे। सूर्य के बारे में यहाँ हम पढ़ लेते हैं थोड़ा। सूर्य सौर मंडल के केंद्र में स्थित है। जो हमारा सूरज है, हमने देखा था सोलर सिस्टम का जब डायग्राम हमने डिस्कस किया था, सूर्य जो होता है सौर मंडल के, सोलर सिस्टम के बिल्कुल सेंटर में होता है और सारे जो प्लेनेट होते हैं वो सन के अराउंड चक्कर लगाते हैं। इसका खिंचाव बल इसे सौर मंडल को बांधे रखता है। सूर्य सौर मंडल के लिए प्रकाश एवं ऊष्मा का एकमात्र स्रोत है। सूर्य जो है हमारा सन, वो सौर मंडल में लाइट और ऊष्मा, हीट के लिए एक एकमात्र सोर्स है। सिर्फ अकेला एक ये सोर्स है जो पूरे सौर मंडल को लाइट और हीट देता है। लेकिन हम इसकी अत्यधिक तेज ऊष्मा को महसूस नहीं कर पाते। सूर्य जो है उसकी हीट जो है बहुत ज़्यादा होती है, लेकिन हम उतनी हीट को हम फील नहीं कर पाते क्योंकि सूरज हमसे बहुत ही अधिक दूरी पर है। लेकिन फिर भी इतनी तेज़ धूप और इतनी गर्मी में हम कितनी गर्मी फील कर पाते हैं, उससे कई गुना ज़्यादा इसकी हीट होती है और इस, इसको हम फील नहीं कर पाते। इसका रीज़न यही है कि सूरज जो है वो बहुत दूर है पृथ्वी से। सूर्य पृथ्वी से लगभग पंद्रह करोड़ किलोमीटर दूर है, इतना ज़्यादा दूर है, पंद्रह करोड़ करोड़ किलोमीटर। अब देखें ज़रा, अगर हम अपने से थोड़ी सी ही दूरी पर आग जल रही है तो उसकी हीट को भी फील नहीं कर पाते हैं अच्छे से, तो ये तो बहुत दूर है पंद्रह करोड़ किलोमीटर, और वहाँ से सनरेज आती है हमारे पास, उतनी हीट फिर भी हम फील कर पाते हैं। तो सूर्य की जो एक्सेस हीट है हम उसको इसी वजह से फील नहीं कर पाते कि पृथ्वी और सन का जो डिस्टेंस है वो बहुत ज़्यादा है। अब हम बात करते हैं प्लैनेट्स की, ग्रह।
हमारे सौरमंडल में आठ ग्रह हैं। पहले हमारे सौरमंडल में नौ ग्रह होते थे, लेकिन अब आठ ग्रह हैं, उसके बारे में हम आगे डिस्कस करेंगे। और सूर्य से डिस्टेंस के अनुसार, सूर्य से दूरी के अनुसार वो है, पहला हमारा ग्रह बुध, दूसरा शुक्र, थर्ड पे पृथ्वी, फोर्थ मंगल, फिफ्थ बृहस्पति, सिक्स्थ शनि, सेवन्थ यूरेनस तथा एट्थ नेपच्यून। और इसको याद याद रखने के लिए एक यहाँ पर ये कोटेशन है, इसको भी हम याद रख सकते हैं। इसके हेल्प से हम इजीली प्लैनेट्स के नाम को याद रख सकते हैं। My very efficient mother just served us nuts. तो इस लाइन के जो पहला पहला लेटर है हमारा, जैसे एम वी ई एम, इनसे हम याद रख सकते हैं। मरकरी, वीनस, अर्थ, मार्स, इसके फर्स्ट लेटर से हमारे सभी ग्रहों के नाम याद किए जा सकते हैं। सौरमंडल के सभी ग्रह एक निश्चित पथ पर सूर्य का चक्कर लगाते हैं। ये एक फिक्स्ड पाथ पे सूर्य के चारों तरफ चक्कर लगाते हैं, जैसे ये सूर्य है और इनका जो पाथ है अपना अपना सबका फिक्स्ड होता है, सारे प्लेनेट उसी पाथ पर राउंड लगाते हैं। और ये रास्ते जो होते हैं दीर्घ वृत्ताकार में फैले होते हैं, इनका इनकी शेप होती है दीर्घ वृत्ताकार, इन्हें हम कक्षा कहते हैं। ये जो पाथ होते हैं जिस पे प्लेनेट सब राउंड लगाते हैं सूर्य के अराउंड, उसे हम कक्षा कहते हैं। बुध जो है सूरज के सबसे नज़दीक ग्रह है। मरकरी हमारा सबसे पास है सन के। ये अपनी कक्षा में सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाने में 88 डेज लेता है। एक चक्कर को पूरा करने में मरकरी 88 डेज लेता है। सूर्य को पृथ्वी का जुड़वा ग्रह भी माना जाता है। जो सूर्य ग्रह है हमारा वीनस प्लेनेट है, उसको हम ट्विन प्लेनेट भी बोलते हैं अर्थ का, क्योंकि वो पृथ्वी जैसा दिखाई देता है, उसका आकार और आकृति, उसकी शेप और साइज लगभग पृथ्वी के जैसे हैं। अभी तक प्लूटो भी एक ग्रह माना जाता था, परंतु अंतर्राष्ट्रीय खगोलीय संगठन ने अपनी बैठक में अगस्त 2006 में अपनी एक मीटिंग में अंतर्राष्ट्रीय खगोलीय संगठन ने प्लूटो को एक प्लैनेट मानने से इनकार कर दिया। ये डिसीजन लिया गया कि प्लूटो जो है अब एक ग्रह नहीं रहेगा, क्योंकि वो कुछ पैरामीटर्स को कंप्लीट नहीं करता। एक प्लैनेट को जिन जिन पैरामीटर्स को कंप्लीट करना होता है उसमें कुछ ऐसी कमियां पाई गई हैं, वो हम आगे पढ़ सकते हैं इस चैप्टर में। और प्लूटो को एक बोना ग्रह कहा जाता है, अब बोने ग्रह की कैटेगरी में उसको रखा जाता है।
अब बात करते हैं हमारे प्लेनेट जिस पे हम रहते हैं, पृथ्वी की, अर्थ की। उससे पहले हम यहाँ पर एक बॉक्स में जो इम्पोर्टेंट पॉइंट दिए गए हैं उनको डिस्कस कर लेते हैं। क्या आप जानते हैं प्रकाश की गति लगभग तीन लाख किलोमीटर प्रति सेकंड है। हर सेकंड में तीन लाख किलोमीटर की दूरी जो लाइट है वो तय करती है और इस गति के बावजूद सूर्य के प्रकाश को पृथ्वी तक पहुंचने में लगभग आठ मिनट का समय लगता है। इतनी ज़्यादा स्पीड होने के बाद भी सूरज को पृथ्वी पर पहुंचने के लिए आठ मिनट लगते हैं। तो आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि कितनी ज़्यादा डिस्टेंस है सूर्य और पृथ्वी के बीच में। नील आर्मस्ट्रॉन्ग पहले व्यक्ति थे जिन्होंने 20 जुलाई 1969 को सबसे पहले चंद्रमा की सतह पर कदम रखा था। सबसे पहले मून पर जाने वाले व्यक्ति थे नील आर्मस्ट्रॉन्ग, जो 20 जुलाई 1969 को चांद पर गए थे। अब हम पृथ्वी के बारे में डिस्कस कर लेते हैं। हमारी अर्थ जो है वो सूर्य से दूरी के हिसाब से थर्ड नंबर पर आती है। तीसरा ग्रह है ये सूर्य के से दूरी के हिसाब से। आकार में यह पांचवा सबसे बड़ा ग्रह है। अगर हम साइज़ के हिसाब से देखें, अकॉर्डिंग टू साइज़ पृथ्वी अर्थ जो है वो फिफ्थ नंबर का ग्रह है। यह ध्रुवों के पास थोड़ी चपटी है, यही कारण है इसके आकार को भू आभ कहा जाता है। जो ध्रुव हैं हमारे पृथ्वी के, उत्तरी ध्रुव और दक्षिणी ध्रुव, ये वहाँ से थोड़ी सी चपटी है। इस चपटी होने के कारण पृथ्वी के आकार को भू आभ कहा जाता है। भू आभ का अर्थ होता है पृथ्वी के समान आकार। जीवन के लिए अनुकूल परिस्थितियाँ संभवतः केवल पृथ्वी पर ही पाई जाती हैं और अभी तक का जो हमारे प्लैनेट्स है उसमें सिर्फ पृथ्वी पर, अर्थ पर ही ऐसी परिस्थितियाँ, कंडीशंस हमें मिली हैं जो जिंदा रहने के लिए पर्याप्त है, जो जहाँ पे हम जीवित रह सकते हैं, जिंदा रह सकते हैं। पृथ्वी पर ही वो सारी ऐसा एटमॉस्फेयर पाया जाता है। पृथ्वी ना तो अधिक गर्म है ना ही अधिक ठंडी, ना ये ज़्यादा गर्म है और ना ज़्यादा ठंडी। यहाँ पर पानी है, वायु है जो हमारे जीवन के लिए आवश्यक है। सबसे ज़्यादा ज़रूरी हमारे लिए पानी और वायु है जो हमारे सिर्फ पृथ्वी पर पाया जाता है। वायु में जीवन के लिए आवश्यक गैसें हैं जैसे ऑक्सीजन मौजूद है। अब हमें सांस लेने के लिए, ज़िंदा रहने के लिए ऑक्सीजन की ज़रूरत पड़ती है जो पृथ्वी पर पाई जाती है। इन्हीं कारणों से पृथ्वी सौरमंडल का सबसे अद्भुत ग्रह कहा जाता है। पृथ्वी को, अर्थ को हम अद्भुत ग्रह कहते हैं क्योंकि पृथ्वी पर भी जिंदा रहने, जीवित रहने की सारी परिस्थितियां पाई जाती हैं। अंतरिक्ष से देखने पर पृथ्वी नीले रंग की दिखाई पड़ती है क्योंकि इसकी दो तिहाई सतह पानी से ढकी हुई है। और जब हम स्पेस से पृथ्वी को देखते हैं, अंतरिक्ष से अर्थ को देखते हैं, तो ये ब्लू कलर की दिखाई देती है। इसी वजह से हम पृथ्वी को, अर्थ को ब्लू प्लैनेट भी बोलते हैं।
क्योंकि टू थर्ड जो एरिया है पृथ्वी का वो पानी से ढका हुआ है। आज की वीडियो में इतना ही। आई होप आपको वीडियो समझ आई होगी। नेक्स्ट टॉपिक्स को हम नेक्स्ट वीडियो में कवर करेंगे। Thanks for watching.